Hello everyone, my name is SRPay and welcome back to another case study with me. आज का जो केस है उसे सुनकर तुम्हें ऐसा लगेगा कि ये केस, ये प्लॉट मैंने कहीं सारी कहानियों में सुना है। It ties up to crime, obvious सी बात है, लेकिन ये कहीं ना कहीं मनी के मोटिवेशन से भी हुआ है। पैसे की चाह, पैसे की लालच की वजह से दो लोगों की एक फैमिली में जान गई थी। और जो ये पैसे की चाह थी ये कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं था। This was around hundred crore, सौ करोड़ रुपए के लिए दो लोगों की जान गई थी, वो भी दो हज़ार दो में। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं and let's learn a little more about today's case revolving around Reema Jain. 2002 Ludhiana, Punjab. Ludhiana में एक वेल नोन और लव्ड फैमिली रहती थी जिनसे लोग बहुत प्यार करते थे और उन्हें आस पड़ोस में भी काफ़ी माना जाता था। And these were the Jain family, जिसमें सुनील जैन जो कि एक बिजनेस ओनर थे, उनकी बीवी रीमा जैन, सुनील का भाई माइकी जैन जिसका असली नाम अनिल जैन था, और इनका एक बेटा भानु रहता था। इनकी क्लोज फैमिली के बारे में कोई ज़्यादा डिटेल तो नहीं है, लेकिन इनके बिजनेस के बारे में बहुत सारी डिटेल है। जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में कहा, ये सौ करोड़ का बिजनेस था। Just for your reference, Ludhiana में ही ये लोग अमीर नहीं थे, बस they were in top ten percent India में। दो हज़ार दो में जैन फैमिली टॉप टेन परसेंट में आती थी इंडिया के। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि जैन फैमिली को अपने पैसे का किसी भी चीज़ का कुछ घमंड नहीं था। सुनील जैन एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे, रीमा जैन एक सोशल वर्कर और मल्टीपल बिजनेस ओनर थी। उनका बेटा बाहर पढ़ाई कर रहा था और सुनील का भाई माइकी जैन प्रॉपर्टी डीलिंग करता था और उसकी एक बहुत बड़ी टेक्सटाइल बिजनेस की फैक्ट्री थी लुधियाना में। सो इस फैमिली के लिए काम बस काम जैसा था। This was just a job for them, you know. और जॉब से बाहर पे इनकी बहुत सारी हॉबीज़ थी। जैसे अगर हम सुनील जैन की बात करें तो उन्हें लॉन्ग राइड्स पर जाना पसंद था, उन्हें गोल्फ खेलना पसंद था, अपने फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना पसंद था। एंड सेम अपने हस्बैंड जैसे रीमा उनकी बीवी भी ऐसी ही थी। उन्हें काम के अलावा अपने आप को फिट रखना, कार्डियो करना, स्विमिंग करना, ये सब कुछ बहुत पसंद था। और ये लोग सभी एक साथ बहुत अच्छे से रहते थे या फिर दिखावा करते थे, <laughs> ये नहीं पता। बट या जिन लोगों को भी जैन्स के बारे में पता था, they all said this thing that they were nice to everyone. कहीं लोग कहते थे कि क्योंकि ये लोग पॉश एरिया में रहते हैं इसीलिए they were nice to others, अपनी इमेज बनाने के लिए और अपना बिजनेस सही रखने के लिए। पर एक फैमिली के अंदर क्या सच्चाई होती है इसमें तो बस सभी लोग गेस मार सकते हैं। So to each their own I guess. This does not mean कि उनकी फैमिली में आपस में अंदर लड़ाई नहीं होती थी। ऑब्वियस सी बात है, एक घर में जब चार लोग रहते हैं, पांच लोग रहते हैं, तो उनमें लड़ाई तो होगी ही। But it was nothing out of ordinary. तूने मुझे छोटा बोल दिया, तूने मुझे एक करोड़ रुपए नहीं दिए, ऐसी वाली लड़ाई होती थी इनकी। पर एक दिन अचानक दो हज़ार दो दिसंबर में सुनील जैन को किसी ने गोली मार दी और गोली मारने के बाद कातिल वहां से फरार हो गया और कभी भी नहीं पकड़ा गया। सुनील की बॉडी मरने के काफी बाद में मिली थी, कहीं घंटों बाद मिली थी, और उस समय रीमा उनकी बीवी उन्हें वहां लेने गई थी। पर जब तक रीमा वहां पहुंची तब तक बहुत देर हो चुकी थी और बहुत ज्यादा ब्लड लॉस होने की वजह से सुनील जैन की मौत हो गई। सो, अचानक से इनकी पूरी कंडीशन उल्टी हो गई। They had a very good business, they had a very good family, they had a very good reputation और अचानक से जो इस घर का लीड था, जो मेन आदमी था, वो ही मर गया। और तो और फैमिली को क्लोजर नहीं मिल पा रहा था कि क्यों आखिर सुनील जैन की मौत हुई, किसने उसे मारा, कुछ भी पता नहीं चल रहा था। लुधियाना पुलिस ने बहुत कोशिश करी इस केस को सॉल्व करने के लिए, पर कुछ भी डिटेल नहीं मिल रही थी। सो एक पॉइंट के बाद उन्होंने भी अपना फोकस दूसरे केसेस पर शिफ्ट करा और सभी लोग धीरे धीरे सुनील के केस के बारे में भूल गए। पर इधर सुनील के घर में रीमा को सारा कारोबार संभालना पड़ा और ये मल्टीपल बिजनेसेस थे। By the way, Sunil Jain कोई छोटा आदमी नहीं था। सुनील के मरने के बाद सो उस टाइम पर ये डिस्प्यूट चल रहा था इनकी फैमिली में कि क्या ये बिजनेस इनकी फैमिली में बांट देने चाहिए, क्योंकि उनका बेटा भी था और सुनील का भाई भी था। एंड सुनील के मरने के बाद कहीं सारे जॉइंट फैमिली वाले लोग भी आए थे इनके घर में बिजनेस के लिए ही, I am presuming. पर रीमा ने कहा कि मैं ये सब कुछ देख लूंगी और वो 2003 से सारे बिजनेसेस संभालने लगी। All of this was happening while she was grieving for her husband's loss. अब जैसा मैंने तुम्हें शुरुआत में बताया, इस घर में चार लोग रहते थे, which included Mikey Jain also. तो भला रीमा ने अपना बिजनेस या फिर सुनील का बिजनेस माइकी जैन को क्यों संभालने नहीं दिया? वो तो घर का आदमी था, रीमा उसको तो कम से कम ट्रस्ट कर सकती थी। वेल, माइकी जैन का पास्ट बिल्कुल भी क्लीन नहीं था और ये चीज़ सभी को पता थी फैमिली में। माइकी जैन के गैंग मेंबर्स से कनेक्शन थे और वो मनी लॉन्ड्रिंग करता था और शायद दूसरी इलीगल एक्टिविटीज में भी इन्वॉल्व था। ना हुआ क्या कि कुछ साल बीते और इस टाइम पर सुनील जैन की सारी इन्वेस्टिगेशन बंद हो चुकी थी और एक हद तक अब रीमा और उनकी फैमिली भी इस हादसे से बाहर आने का ट्राई कर रही थी। ऑब्वियसली बात है, अगर कोई अपने फैमिली मेंबर को खोएगा so they won't be same ever again. But Jain family they were trying. और तो और बिजनेस संभालने के साथ साथ रीमा जी वापस अपने पुराने रूटीन में भी आने की कोशिश कर रही थी। सो, वो बिजनेस संभालने के बाद टाइम निकालती थी अपने कार्डियो करने के लिए, स्विमिंग करने के लिए, just to give some time for her hobbies also. और 2004 में उन्होंने एक नया कोर्ट, एक नया स्विमिंग क्लब ज्वाइन करा जहां वो वापस स्विमिंग करने जाती थी। अब सो टाइम बीता और डेट आई थर्टी जुलाई 2005। रीमा जी का डेली शेड्यूल अब ये था कि वो अपने बेटे को टाइम देती, वो बिजनेस पे ध्यान देती और अपने घर पे ध्यान देती और उसके बाद वो स्विमिंग करने या फिर कार्डियो करने जाती थी। She was in her usual routine. तो 30 जुलाई को वो काम के बाद सुतलेज क्लब की तरफ गई, उन्होंने स्विमिंग करी और फिर वो वहाँ से चली गई। पर फिर शाम को वो कभी भी घर वापस नहीं आई। ना उस समय उनके घर में बस उनका बेटा भानु था, तो ही गॉट वरिड और वो अपने एक और फैमिली को लेकर उनके साथ चले गया सुतलेज क्लब अपनी मॉम को ढूंढने के लिए। पर क्लब के वर्कर्स ने उन्हें कहा कि आपकी मॉम यहाँ आई तो थी पर उनकी गाड़ी यहाँ बाहर खड़ी नहीं है, तो प्रॉबेबली she went home या फिर वो कहीं और चले गई हैं। पर ये चीज़ सुनकर भानु को शक हुआ, because for a lady like Reema ji also this was very unusual. और फिर कुछ साल पहले उसके डैड के साथ भी कुछ हुआ था, सो ही वाज कॉशियस। तो वो सोचता रहा कि आखिर हो क्या सकता है। एंड तब उसे याद आया कि कुछ महीने से उसका चाचा माइकी जैन उसकी मॉम से छोटी छोटी बात पे लड़ाई कर रहा था। पहले ये लड़ाइयाँ छोटी बातों पे शुरू हुई थी तो भानु ने इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया उन पर। पर फिर कुछ टाइम के बाद माइकी ने बिजनेस के बारे में बात करना शुरू कर दिया था रीमा जी से। तो फिर भानु को लगा कि शायद मेरी मॉम को मेरे अंकल ने कुछ कर दिया है पैसे की वजह से, क्योंकि दे वर रिच पीपल, डेढ़ दो लाख तो ये लोग एक दिन में ऐसे ही उड़ा देते थे। एंड हाँ, माइकी जैन भी अमीर था, लेकिन इतना भी नहीं था। तो भानु को लगा कि शायद से मेरी मॉम ने मेरे अंकल के पास के बारे में कोई ऐसी चीज़ जान ली है जिससे वो फंस गई और फिर माइकी ने अपने आप को बचाने के लिए मेरी मॉम के साथ कुछ कर दिया है। तो भानु ने बिना टाइम वेस्ट करे और अपनी मॉम को आठ घंटे ढूंढने के बाद जुलाई थर्टी फर्स्ट टू थाउजेंड फाइव को मिसिंग पर्सन की रिपोर्ट लिखा दी। अब भानु ने पुलिस को माइकी के बारे में बताया कि कैसे मेरे अंकल मेरी मम्मी से बिजनेस के बारे में लड़ाई कर रहे थे, जो कि again I want to remind all of you was spread out in multiple businesses और ये सब कुछ कलेक्टिवली 2002 में 100 करोड़ रुपए का था। तो पुलिस ने माइकी को उसके घर से उठाया और उससे ले जाकर उससे पूछताछ करी। I don't know if at this point police ने यह सोचा होगा कि माइकी ने ही कुछ करा था, पर वो कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते थे। बट then तीन दिन इंटेरोगेशन करने के बाद 2 अगस्त 2005 को पुलिस ने माइकी को छोड़ दिया। अब 15 दिन हो चुके थे और रीमा जी का कोई अता पता नहीं था। इधर भानु बहुत ज़्यादा टेंस था और उसे लग रहा था कि उसकी मॉम के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है जैसा उसके डैड के साथ हुआ था। ही वाज वरिड, पर तभी उसे एक कॉल आया कि रीमा जी की car IGI Indira Gandhi international airport New Delhi में मिली गई थी। तो पुलिस चले गई वहां चेक करने के लिए और गाड़ी सच में रीमा जी की ही थी, जो कि एयरपोर्ट के पार्किंग एरिया में पार्क थी। पर इस कार में अजीब सी चीज़ ये थी कि उस कार के अंदर रीमा जी की कोई भी बिलोंगिंग्स नहीं थी। नॉर्मली ऐसा होता है कि कार के अंदर एक लाइटर, एक पेपर, कुछ ना कुछ मिल ही जाता है, एक कपड़ा ही मिल जाता है, पर इस कार के अंदर कुछ भी नहीं था। ऑलमोस्ट लाइक कि इस कार को वहां पार्क करा गया था और उसके बाद कोई सबूत ना छोड़ने के लिए इस कार को साफ करा गया हो। पर पहली बार में पुलिस को यह लगा कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे गाड़ी खड़ी है तो शायद से रीमा जी कहीं बाहर विदेश चले गई होंगी, वो जब घूम के वापस आएंगी तो हम इस रिपोर्ट को वापस ले लेंगे और तब कार्यवाही करेंगे। पर भानु के लिए ये चीज़ अजीब सी थी क्योंकि सबसे पहली बात उसकी मॉम उसके डैड के मरने के बाद से अपने बेटे से हर एक चीज़ शेयर करती थी। एंड ऑल्सो अगर उसकी मम्मी कहीं बाहर विदेश जाएगी तो अपने बेटे को बता के नहीं जाएगी क्या। तो पुलिस वालों ने माइकी को रोका, पर दो दिन बाद भानु को रीमा जी का पासपोर्ट उनके ही घर में मिला। कोई भी क्लू नहीं, कोई भी लीड नहीं, किसी को भी कुछ पता नहीं था। भानु को हर एक दिन बीतने के साथ साथ अपनी मॉम के लिए और भी ज्यादा डर लग रहा था कि उनके साथ क्या हो रहा होगा, कहाँ गई होंगी वो। पर फिर अचानक पुलिस को एक सस्पेक्ट के बारे में पता चला जिसका नाम था जसबीर सिंह। जसबीर सिंह एक गैंग में था जिसमें तीन लोग थे। सबसे पहला तो ऑब्वियसली जसबीर सिंह, दूसरा Kuldeep Singh and one more unknown member. और ये लोग मारने काटने का काम करते थे बहुत टाइम से। पुलिस को यह खबर मिली थी कि जसबीर सिंह का एक आदमी रीमा जी के स्विमिंग क्लब के बाहर पे साइट हुआ था। अब जसबीर सिंह पहले भी पुलिस से कई बार पकड़ा गया था और उसका नाम और उसके गैंग मेंबर्स का नाम बहुत ज़्यादा इनफेमस था। तो पुलिस जसबीर सिंह के अड्डे पे चले गई और उन्हें वहाँ एक गोल्ड रिंग और एक नोट मिला, जो रिंग रीमा जैन की ही थी और इस नोट में जो एड्रेस लिखा गया था वो रीमा जैन के घर का और उनके क्लब का था। ये क्लू मिलने के बाद पुलिस की इन्वेस्टिगेशन रैपिड हो गई। 21 फरवरी को माइकी जैन के घर से पुलिस को मीना जी के डॉक्यूमेंट्स मिले, जिनमें से कुछ मीना जी के पर्सनल डॉक्यूमेंट्स थे, पर कुछ डॉक्यूमेंट्स थे मीना जी के बिजनेसेस के। और उसके दो दिन बाद जसबीर सिंह के गैंग मेंबर कुलदीप सिंह के घर से रीमा जी की वॉच मिली, जो कि उनके बेटे ने आइडेंटिफाई भी करी थी। So this thing was clear now कि माइकी जैन, कुलदीप सिंह और जसबीर सिंह ने ही कुछ रीमा जी के साथ करा था। तो पुलिस ने इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया और इनसे पूछताछ करने लग गए। But this time more strictly. अब क्योंकि इंडियन पुलिस स्ट्रिक्टली इन्वेस्टिगेशन कर रही है तो माइकी जैन भी एक पॉइंट के बाद टूट गया और फिर उसने सब कुछ सच बता दिया। तीस जुलाई को माइकी जैन ने रीमा को मारने के लिए जसबीर सिंह के गैंग को 25 लाख रुपए दिए और इस पूरे काम को अनोनिमसली करने के लिए कहा। तो जसबीर सिंह और कुलदीप सिंह ने रीमा को क्लब के बाहर से अगवा कर लिया, पर जैन के इस एरिया में फेमस होने की वजह से उन्हें ऐसी कोई भी जगह नहीं मिली जहां वो रीमा जी को ले जाकर कैद कर सकते। इसलिए माइकी ने उन्हें अपनी टेक्सटाइल फैक्ट्री में ही बुला लिया और यहाँ इन्होंने रीमा जी को बहुत टॉर्चर करा, जिसके बाद जसबीर सिंह ने रीमा जी को मार दिया। फिर पुलिस ने उनसे पूछा कि अगर तुमने मारा तो बॉडी कहाँ है? तो ये सुनने के बाद माइकी ने अपनी फैक्ट्री की टंकी की तरफ इशारा करा, जिसके अंदर पुलिस को रीमा जैन की बॉडी मिली। भानु ने यह स्टेटमेंट दी कि माइकी जैन ने ये सब कुछ बिजनेस पाने की वजह से करा था और वो उनके पेरेंट्स है और उनकी सक्सेस से जलता था, इसीलिए माइकी ने ही सुनील जैन को भी मारा था। पर यह स्टेटमेंट को माइकी ने बिल्कुल ही निगलेक्ट कर दिया, बेसिकली सेइंग दिस थिंग कि हाँ रीमा जैन को मैंने ही मरवाया था या फिर मैंने ही मारा था, पर सुनील के केस में मेरा कुछ भी हाथ नहीं था। ना जो भी ये सारे मोटिव्स थे, जो भी ये सब कुछ आ रहा था, ये सब कुछ उनके बेटे भानु की तरफ से आ रहा था। तो फिर पुलिस ने फिर सीधा माइकी से ही पूछा कि तुमने आखिर ऐसा क्यों करा, क्यों मारा तुमने उन्हें? इसके बारे में माइकी जैन ने कुछ भी स्टेटमेंट नहीं दी, but I think you guys can guess कि आखिर उसने ऐसा क्यों करा था। रीमा जैन का केस तो सॉल्व हो गया, लेकिन सुनील जैन का केस अभी भी अनसॉल्व है। I don't really give my opinion ever in this kind of cases क्योंकि ये रियल लाइफ के हैं, पर जहां तक मुझे लगता है कि it is because of the businesses. And with that Reema Jain का केस यहीं पर अभी के लिए समाप्त होता है। Before you go I would just like to request you all कि अगर आपको true crime documentaries देखना पसंद है then please subscribe to me because I make these videos every week. Hopefully जो भी मैं कर रहा हूँ, जो भी मेरी वीडियोस हैं, उनसे आप लोगों को कुछ नया सीखने के लिए मिले and it is still entertaining to watch. But with that, I hope all of you are happy. I hope all of you are healthy. Please keep your loved ones very close to you guys, and I will see you very very soon. Bye bye.